हेलो, इस वीडियो में हम नेस्टेड इफ के बारे में जानेंगे। तो नेस्टेड इफ को समझने से पहले सबसे पहले हमें ये ज्ञान होना चाहिए कि इफ फार्मूला क्या होता है। अगर हमें इफ फार्मूला यूज़ करना आता है तो हम नेस्टेड इफ इजीली यूज़ कर सकते हैं। नेस्टेड इफ कोई भी फार्मूला नहीं है। नेस्टेड का मतलब होता है जब हम एक फार्मूला को एक से ज़्यादा बार यूज़ करते हैं तो उसे नेस्टेड बोला जाता है। तो जब हम इफ फार्मूला को एक से ज़्यादा बार यूज़ करते हैं तो उसको नेस्टेड इफ बोला जाता है। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है जिसमें कि ये सीरियल नंबर है, ये रो नंबर है, ये नेम है, ये परसेंटेज है, ये रिमार्क है। इसके बाद यहाँ पे एक टेबल यहाँ पे बनाया गया है। यहाँ पे परसेंटेज दी गई है कि परसेंटेज ऑफ मार्क ऑब्टेन, कि जिसकी परसेंटेज 90 से 100 तक है वो हमें रिमार्क में एक्सीलेंट शो करवाए, और जिसकी परसेंटेज 80 से लेके 89 तक है वो यहाँ पे वेरी गुड शो करवाए। इसके बाद जिसकी परसेंटेज 70 से लेके 79 के बीच में है वो हमें रिमार्क में गुड शो करवाए। जिसकी परसेंटेज 60 से लेके 69 के बीच में है वो एवरेज शो करवाए, और जिसकी परसेंटेज 40 से लेके 59 के बीच में है वो यहाँ पे बिलो एवरेज ये शो करवाए रिमार्क में, और जिसकी परसेंटेज बिलो 40 है वो यहाँ पे रिमार्क में फेल शो करवाए। तो इसको हम नेस्टेड इफ के जरिए करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इफ फार्मूला को समझते हैं। तो इफ फार्मूला को समझने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे इफ लिखेंगे। इफ लिखने के बाद यहाँ पे इफ आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है लॉजिकल टेस्ट। तो लॉजिकल टेस्ट में हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, जैसे ये फर्स्ट कंडीशन यहाँ पे लगाएंगे कि जिसकी परसेंटेज 90 से 100 तक है वो यहाँ पे एक्सीलेंट शो करवाए। वैल्यू इफ फॉल्स, इसमें हम ये रिमार्क में ये शो करवाएंगे वेरी गुड। तो यहाँ पे हम लॉजिकल टेस्ट करेंगे। तो लॉजिकल टेस्ट करने के लिए ये जो परसेंटेज है, ये फर्स्ट, ये जो 92 यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, ऑपरेटर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे D four is greater than equal to, ये देखो जिसके मार्क्स जो हैं 90 से ऊपर है या 90 के बराबर है वो यहाँ पे एक्सीलेंट शो करवाए। तो इक्वल टू, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे 90 लिखेंगे। 90 लिखने के बाद ये देखो लॉजिकल टेस्ट के बाद कॉमा दिए गए हैं तो हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। इसके बाद है वैल्यू इफ ट्रू, अगर ये वैल्यू आगे हमने रिमार्क में क्या शो हो एक्सीलेंट, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे वैल्यू इफ़ ट्रू। तो यहाँ पे टेक्स्ट जो है यहाँ पे क्या शो करवाए एक्सीलेंट। तो जो टेक्स्ट होता है इसको हमेशा डबल कोट में लिखा जाता है। तो यहाँ पे डबल कोट को स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे एक्सीलेंट। ये एक्सीलेंट लिखा, एक्सीलेंट लिखने के बाद डबल कोट में इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे इसके बाद ये कॉमा लगाया हुआ है, कॉमा लगाएंगे। अगर ये नहीं है तो value if false, value if false में यहाँ पे लिखेंगे वेरी गुड। तो ये भी एक टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट को डबल कोट में लिखा जाता है। डबल कोट स्टार्ट किया और इसके बाद यहाँ पे लिखा वेरी गुड, वेरी गुड लिखा। इसके बाद डबल कोट बंद किया। बंद करने के बाद ये ब्रैकेट यहाँ पे स्टार्ट है, इसको यहाँ पे क्लोज करेंगे, ये क्लोज की। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो 90 से ऊपर और 90 के बराबर जिसकी परसेंटेज है वो यहाँ पे एक्सीलेंट शो करवाएगा, और जिसके जो 90 से कम है उनके लिए यहाँ पे वेरी गुड शो होगा। तो ये देखो इसको चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग करने के बाद ये देखो जिसकी परसेंटेज 90 से ऊपर और 90 के इक्वल टू है वो यहाँ पे एक्सीलेंट शो कर रहा है, और जिसकी 90 से कम है वो वेरी गुड यहाँ पे शो कर रहा है। ये देखो वेरी गुड, ये 71 वेरी गुड, 72 वेरी गुड, तो ये वेरी गुड, और ये देखो 98 है यहाँ पे एक्सीलेंट। तो इस तरह से हम यहाँ पे इफ़ फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे नेस्टेड इफ़ को करेंगे। तो नेस्टेड इफ़ में बहुत से इफ़ फार्मूला होंगे, जैसे उसमें जो है एक ही यहाँ पे कंडीशन नहीं होती है। नेस्टेड इफ़ में बहुत सी कंडीशन होती हैं, जैसे यहाँ पे एक्सीलेंट चेक करेंगे, वेरी गुड चेक करेंगे, गुड चेक करेंगे, एवरेज चेक करेंगे, बिलो एवरेज, फेल। तो ये सारा इसमें नेस्टेड इफ़ में करेंगे। अब हम यहाँ पे नेस्टेड इफ़ को करेंगे। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे बहुत सी इफ़ कंडीशन को चेक करेंगे। तो इसको करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे इफ़ कंडीशन लगाएंगे, इफ़ लिखा। इसके बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट आ जाएगा। यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट में हमने क्या टेस्ट करना है, जैसे ये परसेंटेज है यहाँ पे 92, इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा डी फोर। डी फोर आने के बाद यहाँ पे इसके बाद कंडीशन लगाएंगे। तो कंडीशन में हम क्या लगाएंगे, ये जो फर्स्ट है यहाँ पे कि जिसकी परसेंटेज 90 से लेके 100 यहाँ तक है वो यहाँ पे हमें एक्सीलेंट ये रिमार्क में शो करवाए। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे D four is greater than equal to यहाँ पे 90 लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट के बाद यहाँ पे कोमा है, हम कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे वैल्यू, ये वैल्यू हम यहाँ पे भरेंगे। तो वैल्यू कौन सी है यहाँ पे, एक्सीलेंट। तो ये एक टेक्स्ट है।
तो टेक्स्ट को हमेशा डबल कोट में बंद किया जाता है। यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट किया। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे एक्सीलेंट। एक्सीलेंट लिखने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। ये डबल कोट बंद किया। बंद करने के बाद आगे यहाँ पे दिए गया कॉमा, तो हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद ये एक इफ़ कंडीशन यहाँ पे हमने लिख दी। अब हम यहाँ पे दूसरी इफ़ कंडीशन लिखेंगे। तो यहाँ पे इफ़ ये लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। इफ़ के ऊपर डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर लॉजिकल टेस्ट ये लिखेंगे। तो लॉजिकल टेस्ट में अब हमने क्या चेक करना है कि जिसकी परसेंटेज यहाँ पे 80 से लेके 89 के बीच में है, वो यहाँ पे हमें रिमार्क में क्या शो करवाए, वेरी गुड। तो ये हम यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, पहले लॉजिकल टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे इस पे क्लिक किया 92 पे, इसके बाद ये D4 यहाँ पे आ गया। इसके बाद यहाँ पे है 80 से लेके 89, तो यहाँ पे करेंगे हम इज़ ग्रेटर देन, यहाँ पे ऑपरेटर यूज़ किया इज़ इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे 80, ये 80 लिखा। 80 लिखने के बाद इसके बाद यहाँ पे कॉमा दिया गया है तो कॉमा लगाएंगे। इसके बाद आगे हमने क्या शो करवाना है टेक्स्ट में, वेरी गुड। तो यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे वेरी गुड। वेरी गुड लिखने के बाद यहाँ पे डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद फिर हम यहाँ पे इफ़ लिखेंगे। इफ़ लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे थर्ड को चेक करेंगे। ये देखो जिसकी परसेंटेज यहाँ पे 70 से लेके 79 तक है, वो हमें क्या शो करवाए रिमार्क में, गुड। तो ये हमने यहाँ पे इफ़ यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, लॉजिकल टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे D4 लिखेंगे, D4 ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे, कंडीशन लगाई is greater than equal to, और यहाँ पे 70, ये देखो 70 इसको चेक करेंगे तो 70 लिखा। 70 लिखने के बाद फिर वैसे ही कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे हमने टेक्स्ट में क्या शो करवाना है, गुड। तो यहाँ पे डबल कोट इसको स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे गुड। गुड लिखा। इसके बाद यहाँ पे डबल कोट को बंद करेंगे। फिर हम यहाँ पे कॉमा लगाएंगे। फिर अगले इफ़ फार्मूला को यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो फिर हमने यहाँ पे लिखा इफ़, इसके बाद यहाँ पे इफ़ आ गया है, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट करेंगे कि जिसकी परसेंटेज 60 से लेके 69 के बीच में है, वो हमें टेक्स्ट में क्या शो करवाए, एवरेज। तो यहाँ पे हम लॉजिकल टेस्ट करेंगे। तो लॉजिकल टेस्ट में हम लिखेंगे D4, ये D4, इसके बाद कंडीशन लगाएंगे is greater than equal to, और इसके बाद क्या है यहाँ पे 60 से लेके 69, तो यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू यहाँ पे लिखा 60।
60 लिखने के बाद अब टेक्स्ट में क्या शो करवाना है, एवरेज। तो यहाँ पे हम कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद डबल कोट स्टार्ट किया। डबल कोट स्टार्ट करने के बाद इस कंडीशन में हमने ये टेक्स्ट शो करवाना है, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे एवरेज। ये एवरेज लिखा है, इसको डबल कोट में बंद करेंगे। ये डबल कोट में बंद किया। बंद करने के बाद फिर हमने कॉमा लगाना है, कॉमा लगाया। कॉमा लगाने के बाद इसके बाद है जिसकी परसेंटेज 40 से लेके 59 के बीच में है, वो यहाँ पे हमें जो रिमार्क्स है वहाँ पे क्या शो करवाए, बिलो एवरेज। तो ये हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखा इफ़, इफ़ लिखने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे लॉजिकल टेस्ट लगाएंगे। तो इसके बाद लिखा डी फोर। डी फोर लिखने के बाद अब क्या है, यहाँ पे ये कंडीशन है, तो यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे ग्रेटर देन इक्वल टू 40, ये 40 लिखा। तो इसके बाद कोमा फिर लगाएंगे और हमने टेक्स्ट में क्या शो करवाना है, बिलो एवरेज। तो इसको डबल कोट को स्टार्ट किया और यहाँ पे लिखा बिलो एवरेज। तो यहाँ पे बिलो एवरेज लिखा। लिखने के बाद डबल कोट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद फिर हम कोमा लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे ये जो लास्ट है यहाँ पे दिया गया है वैल्यू इफ फॉल्स. अगर ये वैल्यू सही नहीं है, फॉल्स हो जाती है, तब हम क्या शो करवाएं, तो यहाँ पे टेक्स्ट में शो करवाएंगे फेल। तो यहाँ पे लिखेंगे लास्ट हम डबल कोड में लिखेंगे, डबल कोड स्टार्ट किया और यहाँ पे लिखेंगे फेल। ये फेल हमने यहाँ पे लिखा, डबल कोड को बंद किया। डबल कोड लगाने के बाद अब हम ये चेक करेंगे कि कितनी जगह हमने ये ब्रैकेट स्टार्ट की हुई है। ये देखो 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5। 5 बार हमने इसको स्टार्ट किया हुआ है, तो 5 बार ही हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे। ये देखो 1 2 3 4 5। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये जो जिसकी यहाँ पे परसेंटेज 90 से ऊपर है, तो यहाँ पे 92 है, उसके लिए यहाँ पे रिमार्क में आएगा एक्सीलेंट। तो ये यहाँ पे एक्सीलेंट आ गया। एक्सीलेंट आने के बाद अब अगले का चेक करेंगे कि यहाँ पे 71 के लिए हमने यहाँ पे भरा था, तो 71 में यहाँ पे गुड आना चाहिए। तो इसको यहाँ पे चेक करेंगे कि ये जो आगे यहाँ पे परसेंटेज है उनके लिए जो हमने यहाँ पे रिमार्क में दिया हुआ है वो यहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इसको यहाँ पे चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग किया। ये देखो ड्रैग करने के बाद यहाँ पे ये जो 71 है उसके लिए हमने यहाँ पे रिमार्क में दिया था गुड, तो ये देखो 71 ये गुड आ गया। 72 ये 70 से लेके 79 तक है, उनके लिए यहाँ पे रिमार्क में गुड ही शो होगा, तो ये 72 इसके लिए भी गुड। यहाँ पे आगे एवरेज है 65, तो ये देखो 60 से लेके 69 तक ये एवरेज, तो ये यहाँ पे ये एवरेज आ गया।
इसके बाद 45 अगला ये जो परसेंटेज है, तो यहाँ 45 ये देखो 40 से लेके 59 तक जो इसके बीच में है उसके लिए यहाँ पे रिमार्क में शो बिलो एवरेज, तो ये बिलो एवरेज आ गया। ये 40 ये भी बिलो एवरेज है। इसके बाद है 40, तो ये भी बिलो एवरेज है। तो इसके बाद यहाँ पे ये है बिलो 40, तो ये देखो 39 है, यहाँ पे फेल शो हो रहा है। इसके बाद 55 है, ये बिलो एवरेज। तो इस तरह से हम यहाँ पे सभी के लिए यहाँ पे रिमार्क सेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने नेस्टेड इफ़ के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।